Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. मैं राहुल गौतम, आपका Accountancy एजुकेटर। आज लेके आया हूं Class 11th Accountancy से ट्रेडिंग अकाउंट। फाइनल अकाउंट्स पढ़ रहे हैं, उसके अंतर्गत आज हम ट्रेडिंग अकाउंट के तीन क्वेश्चंस करने वाले हैं। प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके चेक कर लो, प्लेलिस्ट की लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। Magnet Brains पे आपको मिलता है 100% free education for CBSE, English medium, Hindi medium and state boards के लिए। नोट्स डाउनलोड करने के लिए लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होती है, नोट्स को भी डाउनलोड किया जा सकता है, राइट। चलो, तो ट्रेडिंग अकाउंट बनाना सीख रहे हैं हम, सीख चुके हैं ऑलरेडी, हमने तीन क्वेश्चंस कर लिए हैं, आज और तीन क्वेश्चंस को करते हैं और प्रैक्टिस हो जाएगा। फॉर्मेट तो आसान होता है सर ट्रेडिंग अकाउंट का, आपको particulars amount, particulars amount, debit और क्रेडिट साइड बना लेने हैं, राइट। चलो, calculate closing stock from the following details. Good question. अब क्वेश्चन आपको बोल नहीं रहा कि ट्रेडिंग अकाउंट बनाओ, तो क्या ट्रेडिंग अकाउंट बना के कैलकुलेट किया जा सकता है? बिल्कुल कैलकुलेट किया सकता है सर ट्रेडिंग अकाउंट बना के। बिना ट्रेडिंग के किया जा सकता है क्या? हाँ जी, बिना ट्रेडिंग अकाउंट के भी किया जा सकता है, लेकिन मैं आपको सिखाता हूं ट्रेडिंग अकाउंट के साथ कैसे बनाना है इसको। चलो बनाए ट्रेडिंग अकाउंट के साथ, आ जाइए सर बनाते हैं। तो ये रहा फॉर्मेट ऑफ ट्रेडिंग अकाउंट, ये आपका डेबिट साइड और ये आपका क्रेडिट साइड। और क्या लिखते हो यहां पे? Trading account for the period, trading account for the period, जो भी एक्स वाई जेड है। क्या क्या गिवन है? ओपनिंग स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक की जगह क्या होती है सर? ओपनिंग स्टॉक की जगह क्या है? ये है सर ओपनिंग स्टॉक की जगह, टू ओपनिंग स्टॉक। कितने रुपए का? ट्वेंटी थाउजेंड। ये बीस हजार का ओपनिंग स्टॉक लिख दिया मैंने। अब बात समझना, कैश सेल्स है और क्रेडिट सेल्स है, क्या मैं दोनों को प्लस कर दूं? हाँ जी सर, तो बन जाएगी total sales. Cash sales plus credit sales तो बन जाएगी टोटल सेल्स। तो सेल्स कितनी हो जाएगी सर? दोनों मिला लीजिए, वन लाख रुपीस की सेल्स है। तो सेल्स कहां पे जाती है? Credit side by sales, bracket में भले लिख दो cash plus credit, that is one lakh rupees. अब क्या आएगा? ये दोनों रिकॉर्ड कर दिए सर। अब क्या आएगा? परचेजेस। परचेजेस कहां जाता है सर? सर परचेजेस इधर जाता है, To purchases and purchases rupees of 70,000। अब और कुछ इंफॉर्मेशन गिवन है क्या? हाँ जी, rate of gross profit on cost, बात समझना है, rate of gross profit on cost 1/3 हुए, इसका मतलब 33 बाय 1/3। ओवरऑल क्या लिख सकते हो, 1/3। जो भी कॉस्ट है उसका 1/3 जो है वो ग्रॉस प्रॉफिट है। क्या तुम्हारे पास कॉस्ट गिवन है? क्या हमारे पास कॉस्ट गिवन है? क्या कॉस्ट कैलकुलेट की जा सकती है सीओजीएस? नहीं की जा सकती। तो कॉस्ट कैसे कैलकुलेट करना है समझेंगे। आओ, कॉस्ट कैलकुलेट कर सकते हैं, कॉस्ट नहीं कर सकते, लेकिन कैसे कर सकते हैं इस बात को तो समझिए। अगर कोई भी चीज कॉस्ट का और सेल्स का एक रिलेशनशिप होता है, अगर कोई चीज कॉस्ट की 1/2 है तो वो सेल्स की 1/3 हो जाती है। अगर कॉस्ट की 1/3 है तो वो सेल्स की 1/4 हो जाती है। अगर वो कॉस्ट की 1/4 है तो सेल्स की 1/5 हो जाती है। अगर कॉस्ट की 1/5 है तो सेल्स की 1/6 हो जाती है, एंड सो ऑन। ये एक रिलेशनशिप है, अभी इसको हम प्रूव करेंगे, ठीक है। तो कॉस्ट से सेल्स, कॉस्ट से सेल्स जाना है तो एक डिनोमिनेटर बढ़ा देना, एक डिनोमिनेटर बढ़ा देना। वाइसे वर्सा, सेल्स का 1/3 तो कॉस्ट का 1/2, वाइसे वर्सा भी ये काम करता है, वाइसे वर्सा भी ये काम करता है। बात समझ में आ गई? अभी देखो प्रूफ करेंगे इसको कैसे। तो हमारे क्वेश्चन में क्या गिवन है, कौन सा वाला लगाना हमें सिनारियो? सर हम ये सिनारियो लगाएंगे 1/3 वाला। कॉस्ट का 1/3 तो सेल्स का कितना कर दें, 1/4 करके देख लो। सेल्स का 1/4 निकाल दूं तो gross profit will be sales multiplied by 1/4। तो सेल्स कितनी है, 1 लाख कैश प्लस क्रेडिट दोनों को प्लस किया तो 1/4, that is gross profit is 25,000 rupees. अब कॉस्ट का भी कैलकुलेट करना है इसको कैसे है ना, ठीक है। तो सेल्स का तो आ गया, अभी कॉस्ट का 1/3 कैसे वो भी समझाता हूं मैं। चलो इधर आओ, तो लिख दूं ग्रॉस प्रॉफिट कहां जाएगा? ग्रॉस प्रॉफिट सर इधर लिखोगे आप, to gross profit, to gross profit, ठीक है जी। आ जाइए ग्रॉस प्रॉफिट लिख लेते हैं। तो ग्रॉस प्रॉफिट कितना है हमारा, 25,000। ग्रॉस प्रॉफिट 25 लिख देना, रेफर टू वर्किंग नोट। अब ग्रॉस प्रॉफिट आ गया। कौन सी साइड बड़ी दिख रही है? ये साइड बड़ी दिख रही होगी आपको। यहां से मिसिंग फिगर निकालने की कोशिश कर रहे हैं हम। कितना हो जाएगा टोटल, 1,15,000। इधर भी मुझे टोटल कितना चाहिए, 1,15,000। तो डिफरेंस क्या है, बाय closing stock. Closing stock कितने का है? 15,000 का। क्लोजिंग स्टॉक कितने का है? 15,000 का। क्या बात समझ में आई? अब वो बताओ सर, कॉस्ट का 1/3, 1 लाख माइनस ग्रॉस प्रॉफिट 25 कर दो तो सीओजीएस आ जाएगा, दैट इज 75,000। और 75,000 का 1/3 कितना हुआ? 25,000। क्या हमारी बात रिटैली हो गई? बिल्कुल। देखो फिर से बताऊं, ग्रॉस सेल्स कितनी है? सेल्स माइनस ग्रॉस प्रॉफिट, तो क्या आएगा? Cost of goods sold. Sales is 1 lakh, gross profit is 25,000, तो कॉस्ट इज 75, कॉस्ट का 1/3, तो देखो ग्रॉस प्रॉफिट आ गया 25,000। तो हमारा फॉर्मूला परफेक्टली काम करता है क्या? कौन सा? कि अगर कोई चीज कॉस्ट का 1/3 तो सेल्स का 1/4, राइट। चलिए तो जल्दी से कीजिए इसका स्क्रीनशॉट कैप्चर। ये क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है, मैं मूव करता हूं इसके साथ ही नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जल्दी से कीजिए, डन, आ जाओ, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 5, ascertain gross profit from the following information. क्या कोई मिसिंग इंफॉर्मेशन? नहीं सर, सब कुछ दिया हुआ है, तो निकाल लेते हैं। आ जाओ, फॉर्मेट हमारे पास ऑलरेडी बना के रखे मैंने बहुत सारे फॉर्मेट्स। ऊपर क्या लिखूंगा? Trading account, trading account for the year ended, for the year ended on date नहीं मालूम। चलो ओपनिंग स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक की जगह ट्रेडिंग अकाउंट के debit side to opening stock amounting to rupees 3 lakhs, 3 lakh का ओपनिंग स्टॉक लिख दिया। स्पीड में करना है। क्लोजिंग स्टॉक जगह कहां पर है? 280, credit side by closing stock 2,80,000। Next, next item देखो, परचेजेस। रिटर्न्स तो नहीं है, नहीं है तो डायरेक्ट बाहर लिख दो to purchases 8,50,000, to purchases 8,50,000। Anything else? Carriage on purchase direct expense, carriage on purchase direct expense, to carriage on purchase amounting to rupees 23,000।
Next item, carriage on sales indirect, office rent indirect, कहां पे जाएंगे? प्रॉफिट एंड लॉस में जाएंगे। यहां पे रिकॉर्डिंग नहीं होगी। क्या आया? सेल्स लिख दो, बाय सेल्स, बाय सेल्स कितने से? फोर्टीन लाख सेवन थाउजेंड। कर लीजिए टोटल, ये बड़ी दिख रही है, ये हो जाएगा sixteen lakh eighty seven thousand, sixteen lakh eighty seven thousand guys. अब माइनस करना पड़ेगा ये sixteen lakh eighty seven thousand minus क्या करना पड़ेगा, ये हो जाएगा eleven, eleven lakh seventy three thousand, zero zero zero, seven minus three is four, one, six minus one is five, zero, five lakh fourteen thousand, five lakh fourteen thousand क्या आ गया? To gross profit transfer to PNL. Done. Screenshot लो, हो गया ना? फाइव मिनट्स भी नहीं लगे मेरे ख्याल से इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में हमें, बहुत स्पीड में कर दिया। जल्दी से स्क्रीनशॉट कैप्चर करेंगे आप लोग। We have completed this question too. Now moving towards last question of the day. आज के अंतिम क्वेश्चन की तरफ बढ़े देंगे। हम्म, आ जाइए question number six. Question number six क्या गिवन है? Almost all information is given. From the following information prepare trading account for the year ended 31st March 23. Stock, purchases, sales, carriage inwards, returns outward, that is purchase returns. Wages and salaries, that is direct expense. ध्यान रखना, salaries and wages है तो indirect, wages and salaries है तो direct. Returns inward, that is sales return, returns inward, sales return. Stock on 31st March 2023 130. Net realizable value, market value of stock as on 31st March 2023 was 120. देखो हम क्या लेते हैं, कॉस्ट और net realisable value, whichever is lower. तो लोअर क्या है? मार्केट वैल्यू। इसको रिकॉर्ड करना है, इसको रिकॉर्ड नहीं करना है। ठीक, चलिए बना लें जल्दी से एक फॉर्मेट। ये रहा फॉर्मेट, ऊपर लिख दीजिए ट्रेडिंग अकाउंट। क्या लिखोगे? Trading account for the period ended, for the year ended, year ended on 31st March 23। चलो फर्स्ट आइटम क्या है आपके पास? Stock, that is opening stock, to opening stock amounting 40,000। Next item क्या आपके पास? परचेजेस, टू परचेजेस, और परचेजेस को मैं लिखता हूं इनर कॉलम में क्योंकि यहां पे आपको परचेस रिटर्न्स जो है वो क्वेश्चन में दिख रहे हैं, तो माइनस करना पड़ेगा नेट परचेस निकालने के लिए। फिर आता है सेल्स, तो सेल्स जाएगा credit side and again it is going inside sales 380 inner column, क्योंकि हमारे पास रिटर्न्स को भी एडजस्ट करना रहेगा, राइट। चलो ये आइटम पे टिक करते जाना। Carriage inward direct expense 20,000, to carriage inward 20,000, 20,000, ठीक है। अब आता है returns outward, that is purchase किया होगा वो माल वापस भेज दिया। Returns outward means purchase returns, तो माइनस कर लेंगे, लेस रिटर्न्स कितना, 80,000। फिर क्या है, wages and salaries direct expense, to wages and salaries, wages and salaries is 50,000। Next returns inward, returns inward मतलब सेल्स रिटर्न, माइनस कर दो सेल्स में से 20,000, माइनस कर दो रिटर्न्स 20,000, राइट। अब क्या आएगा लास्ट, स्टॉक, कॉस्ट लेना कि एनआरवी, which ever is lower, तो एनआरवी लेंगे, by closing stock, by closing stock 1,20,000। जब सारे आइटम्स हो गए तो अब क्या करना है, टोटल करना है। तो पहले ये कितना हो जाएगा 3,20,000 और ये हो जाएगा 3,60,000। देख लो कौन सी साइड बड़ी दिख रही है, वो बड़ी दिख रही है सर, 480 हो जाएगा, Four lakh eighty thousand, four lakh eighty thousand, four lakh eighty thousand. ये क्यों लिखी है सर आपने? माइनस करने के लिए। Three twenty plus forty, three sixty plus twenty, three eighty plus fifty, four thirty, profit is fifty. ये हो गया थ्री एट्टी और फिफ्टी फिफ्टी, ठीक है, to gross profit. Question complete होता है, स्क्रीनशॉट कैप्चर करेंगे, जल्दी से स्क्रीनशॉट कैप्चर करेंगे, ये क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट हो जाता है, राइट? यस सर। चलिए, प्लेलिस्ट जो है रिकॉर्डेड लेक्चर्स की कहां मिलेगी? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलने वाली है, राइट? कहां मिलने वाली है? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाती, मिलने वाली है, जाके आप चेक कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे हम। Magnet brains पे आपको मिलता है complete free education quality content के साथ। हाँ जी, हंड्रेड परसेंट फ्री है और क्वालिटी कंटेंट दिया जाता है। क्या मिलता है sir? CBSE English medium, Hindi medium, UP board, Bihar board और एमपी बोर्ड के वीडियोस मिलते हैं। स्पोकन, सीयूटी, एनटीएसई एंड ओलंपियाड के वीडियोस भी आपके लिए निःशुल्क उपलब्ध होते हैं Magnet Brains पे। नोट्स डाउनलोड करने के लिए लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जाके चेक करना ना भूलें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक रखिए अपना बहुत सारा ख्याल, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और अपनी पढ़ाई को एंजॉय करना ना भूलेंगे। Thank you so much guys for watching.